हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा आठ की वर्कशीट नंबर 21 जो कि 1 अक्टूबर 2021 की वर्कशीट है और आज का विषय है बच्चों सामाजिक विज्ञान। और हम पढ़ रहे हैं इतिहास का पाठ पाँच जो कि है जब जनता बगावत करती है। तो चलिए शुरू करते हैं। उस जमाने में लोग अंग्रेज़ी शासन के बारे में क्या सोच रहे थे, इसके बारे में जानने के लिए स्रोत एक और दो पढ़िए। तो देखिए, स्रोत एक है चौरासी नियमों की सूची। यहाँ महाराष्ट्र के एक गांव में रहने वाले ब्राह्मण विष्णु भट्ट गोडसे द्वारा लिखित पुस्तक मांझा प्रवास के कुछ अंश दिए गए हैं। विष्णु भट्ट और उनके चाचा मथुरा में आयोजित किए जा रहे एक यज्ञ में भाग लेने के लिए निकले थे। विष्णु भट्ट लिखते हैं कि रास्ते में उनकी मुलाकात कुछ सिपाहियों से हुई, जिन्होंने उन्हें सलाह दी कि वे वापस लौट जाएं क्योंकि तीन दिन के भीतर चारों तरफ कोहराम मच जाएगा। सिपाहियों ने जो कहा वह इस प्रकार था, अंग्रेज सरकार हिंदुओं और मुसलमानों के धर्म को नष्ट करने पर आमादा है। उन्होंने चौरासी नियमों की एक सूची बनाई है और कलकत्ता में सारे राजाओं और राजकुमारों की मौजूदगी में उसका ऐलान कर दिया है। उन्होंने यानी कि सिपाहियों ने बताया कि राजा इन नियमों को मानने के लिए तैयार नहीं हैं। उन्होंने अंग्रेज़ों को घातक परिणामों की चेतावनी दी है, यानी कि अगर अंग्रेज़ इन नियमों को अपनाते हैं, उनका पालन करवाते हैं, तो इसके जो रिज़ल्ट हैं वो काफ़ी ज़्यादा नुकसानदायक होंगे। राजाओं ने कहा कि अगर ये नियम लागू किए गए तो भारी उथल-पुथल मच जाएगी कि राजा भारी गुस्से में अपनी राजधानियों को लौट गए हैं। तमाम बड़े लोग योजनाएं बना रहे हैं। धर्म युद्ध के लिए तारीख तय की गई है और मेरठ छावनी से एक गुप्त योजना तैयार करके विभिन्न छावनियों में भेज दी गई थी। तो यहाँ पे हमने देखा कि अंग्रेज़ों के खिलाफ विरोध और गुस्सा नज़र आ रहा है लोगों में, और यही चीज़ बताई सिपाहियों ने कि फ़िलहाल अंग्रेज़ जो चौरासी नियमों की सूची वो बनाकर लाए हैं, जिसका ऐलान करने वाले हैं, इन सूची को राजा मंजूरी नहीं दे रहे हैं और कह रहे हैं कि अगर आप इनको इनका ऐलान करते हैं, इनको पालन करवाने की कोशिश करते हैं तो इसका परिणाम बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा। तो ये हमने पढ़ा पहला स्रोत। अब हम देखते हैं स्रोत दो, जिसमें हमें कह रखा है कि जल्दी ही हर टुकड़ी में उत्तेजना छा गई। उस दौर की एक और झलक सूबेदार सीताराम पांडे के संस्मरणों में मिलती है, जो बंगाल नेटिव में 1812 ईस्वी में सिपाही के तौर पर भर्ती हुए थे।
और 1860 ईस्वी में सेवानिवृत्त हुए। तो यहाँ पे एक सूबेदार हैं जिनका नाम है सीताराम पांडे और ये बंगाल नेटिव यानी कि बंगाल की आर्मी हम कह सकते हैं, वहाँ पे सिपाही बने थे 1812 में और 1860 में ये रिटायर हो गए। उन्होंने बगावत को दबाने में अंग्रेज़ों की मदद की, हालांकि उनका बेटा भी विद्रोहियों के साथ था और अंग्रेज़ों ने उसे सीताराम की आंखों के सामने ही मार डाला था। तो यहाँ पे देखो कैसी अजीब सी स्थिति है कि पिता अंग्रेज़ों के सैनिक हैं और वहीं जो विद्रोह कर रहे हैं अंग्रेज़ों के खिलाफ उनमें उनका बेटा शामिल था और अंग्रेज़ों ने उन्हें उनके आंखों के सामने ही मार डाला। सीताराम पांडे के संस्मरणों का एक अंश इस प्रकार था। उन्होंने क्या लिखा, चलिए वो पढ़ते हैं। मेरा मानना है कि अवध पर हुए कब्जे से सिपाहियों के भीतर गहरा अविश्वास भर गया था और वे सरकार के खिलाफ साजिशें रचने लगे थे। तो हमने पिछली वर्कशीट में समझा था कि 1856 में अंग्रेज़ों ने अवध को अपने कब्ज़े में ले लिया था, ये कहकर कि वहाँ के जो शासक हैं वो अच्छा शासन नहीं चला रहे हैं, और इस कारण से जो वहाँ के वो सिपाही जो अवध से आते थे उनके उनके अंदर एक गुस्सा की लहर दौड़ी और उन्होंने अंग्रेज़ों के खिलाफ कुछ साजिशें बनानी शुरू कर दी थी। अवध के नवाब और दिल्ली बादशाह के नुमाइंदों को सेना की नब्ज़ जानने के लिए पूरे भारत में भेज दिया गया। उन्होंने सिपाहियों की भावनाओं को और हवा दी, यानी कि उस समय कुछ बादशाह और ऐसे लोग भी थे जो कि चाहते थे कि सिपाही उनके साथ आ जाएं और विद्रोह करना शुरू कर दें अंग्रेज़ों के खिलाफ। उन्होंने सिपाहियों को बताया कि विदेशियों ने बादशाह के साथ कितना बड़ा धोखा किया है। उन्होंने हजार झूठ गढ़ डाले और सिपाहियों को अपने मालिकों अंग्रेज़ों के खिलाफ बगावत करने के लिए उकसाया ताकि दिल्ली में बादशाह को दोबारा गद्दी पर बैठाया जा सके। तो ऐसा इनका मानना है कि सिपाहियों को भड़काया गया था राजाओं के द्वारा और इसलिए जो सैनिक है वो भी काफ़ी ज़्यादा खिलाफ हो गए थे अंग्रेज़ों के। उनकी दलील थी कि अगर सिपाही मिलकर काम करें और इन सुझावों पर अमल करें तो सेना ऐसा कर सकती है। संयोग से इसी समय सरकार ने सरकार ने हर एक रेजिमेंट के कुछ लोगों को नई राइफल के इस्तेमाल का तरीका बताने के लिए अलग-अलग छावनियों में भेजा। तो इसी समय क्या हुआ था कि एक नई राइफल का इस्तेमाल किया जाना था और उसको सीखने के लिए सैनिकों को अलग-अलग छावनियों में भेजा गया था। इन लोगों ने कुछ समय तक सिपाहियों को प्रशिक्षित, प्रशिक्षण दिया, यानी कि ट्रेनिंग दी। इसी दौरान ना जाने कहाँ से यह खबर फैल गई कि इन राइफलों में इस्तेमाल होने वाले कारतूसों पर गाय और सुअर की चर्बी का लेप चढ़ाया गया है। हमारी रेजिमेंट के लोग दूसरे लोगों को लिखकर यह खबर भेजने लगे और जल्दी ही हर एक रेजिमेंट में उत्तेजना का माहौल बन गया।
तो अब देखो, इनका कहना ये है कि एक ऐसी खबर फैली जो झूठ थी, लेकिन वो बहुत तेज़ी से फैल गई कि जो हम कारतूस चलाने वाले हैं, जिसको हमें मुंह से खोल कर फिर इस्तेमाल करना होता है, उसमें गाय और सूअर की चर्बी का इस्तेमाल हुआ है। और गाय की चर्बी हिंदुओं के अगेंस्ट होती है और सूअर की चर्बी मुसलमान बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं इस चीज़ को, ठीक है। लेकिन इनका ये भी कहना है कि ये सारी चीज़ें जो थी वो अफवाहें थी, ये सच नहीं थी। लेकिन जैसा कि मैंने पहले ही जिक्र किया, अवध पर कब्जे के कारण सिपाही पहले ही गुस्से में थे। स्वार्थी लोगों ने फौरन यह कहानी गढ़ दी कि अंग्रेज़ तो सबको ईसाई बनाना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने ऐसे कारतूस तैयार किए हैं ताकि उन्हें इस्तेमाल करने से मुसलमान और हिंदू दोनों ही भ्रष्ट हो जाएं। ठीक है, तो ये हमने दो चीज़ें पढ़ी जो हमें दर्शाता है कि लोगों के अंदर अंग्रेज़ी शासन के खिलाफ कितना गुस्सा था और किन वजहों से था। ठीक है, चलिए इसके बाद हमें कुछ प्रश्न दे रखे हैं, इसके उत्तर हमें लिखने हैं। पहला प्रश्न है, माझा प्रवास के अनुसार सिपाहियों ने विष्णु भट्ट और उनके चाचा को क्यों लौट जाने को कहा? तो चलिए इसका आंसर हम लिखते हैं। तो बच्चों, पहले प्रश्न का आप आंसर लिखेंगे कि सिपाहियों ने विष्णु भट्ट तथा उनके चाचा को लौट जाने की सलाह इसलिए दी क्योंकि चौरासी नियमों के कारण, चौरासी नियमों की सूची के कारण हर तरफ कोहराम मचने वाला था। ठीक है बच्चों, चलिए दूसरा प्रश्न देखते हैं। तो बच्चों, दूसरे प्रश्न का आप उत्तर लिखेंगे कि सीताराम पांडे अंग्रेजी सेना में एक सिपाही थे। उनके संस्मरण में उन्होंने बताया कि सैनिकों में विद्रोह अवध को हड़पे जाने के कारण, राजाओं द्वारा भड़काने के कारण तथा कारतूस में चर्बी होने की अफवाहों के कारण पनपा। ठीक है, चलिए तीसरा प्रश्न देखते हैं। देखिए, तीसरे प्रश्न में हमसे पूछा है कि अंग्रेजी फौज के भारतीय सिपाहियों में अविश्वास क्यों भर गया था। चलिए इसका आंसर देखते हैं। तीसरे प्रश्न का आंसर आप लिखेंगे कि अंग्रेजी फौज के भारतीय सिपाहियों में अविश्वास अवध को हड़पे जाने के कारण भर गया था। अंग्रेज़ों ने क्योंकि अवध को हड़प लिया था, यही कारण है कि सिपाही अब अंग्रेज़ों पर विश्वास नहीं करते थे। चलिए फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। इसमें पूछा हुआ है कि इतिहास को जानने में संस्मरण किस प्रकार सहायक हो सकता है, विस्तार से लिखिए। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। देखिए, इस प्रश्न का आप उत्तर लिखेंगे कि इतिहास को जानने के लिए संस्मरण अत्यधिक सहायक होते हैं क्योंकि इनसे हमें उस कालखंड की विशेष जानकारी मिलती है। देखिए, संस्मरण जब लिखे हुए होते हैं तो उस समय की क्या स्थितियां होती हैं, वो किसके द्वारा लिखा गया है, क्या उद्देश्य था, उसकी क्या विचारधारा थी, हमें काफ़ी चीज़ें जानने को मिलती है।
इसलिए संस्मरण हम सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छे जानकारी के स्रोत हो सकते हैं। तो बच्चों ये थी आज की हमारी Social Science की वर्कशीट। आई होप आपको ये बहुत अच्छे से समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें जिससे कि नेक्स्ट वीडियो आपको आसानी से मिल जाए। Thank you.